हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही channel Be English Tanker में। गाइस, आज की जो story हम डिस्कस करने वाले हैं वो है सेल्फिश गूज, स्वार्थी हंस। इसकी हम करेंगे translation word to word Hindi में यहाँ पर लिखती जाऊंगी और जो भी ग्रामेटिकली स्ट्रक्चर होगा उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और हम स्टार्ट करते हैं, और अगर अच्छी लगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। There was a kind king. There was a kind king. एक वॉज मीन्स क्या है? था, ठीक है। इस पूरी लाइन का जो मीनिंग होगा वो है एक दयालु राजा था। अब यहां पर देयर का कोई मीनिंग नहीं है। क्यों? क्योंकि देयर यहां पर क्या है? इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, ठीक है, जो कि सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए लगाया जाता है। लाइक जैसे एक, एक दयालु राजा था, इस तरह से एक लड़की थी, एक लड़का था, एक चेयर है, देयर इज अ चेयर, ठीक है, एक राजा है, देयर इज अ किंग। तो इस तरह से अगर काउंटिंग है, लाइक जैसे दो राजा हैं, देयर वाज दो राजा थे, देयर वाज टू किंग, तो मीन्स जो सब्जेक्ट है उसको उसकी वो बताने के लिए, मीन्स उसको इंट्रोडक्शन करने के लिए देयर का यूज किया जाता है, ठीक है। There was a kind king, एक दयालु राजा था। There was a pond in his palace, ठीक है, एक तालाब था, इसका भी मीनिंग क्या है? एक तालाब था। There was a pond in his palace, कहाँ था? ये क्या है? ये क्या है? प्रेपोजिशनल फ्रेज है, मीन्स लोकेशन बताई गई है। एक तालाब था, कहाँ था? इन हिज, इन मीन्स में, हिज मीन्स उसके महल में, ठीक है। अब देयर का यहाँ पर कोई भी मीनिंग नहीं है, ये सिर्फ सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए देयर लगाया गया है। There was a kind king, एक दयालु राजा था। There was a pond in his palace, ठीक है, उसके महल में एक तालाब था। Golden swans lived in the pond. Golden means सुनहरे, सुनहरे हंस। लिव्ड सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट है, रहते थे। इन मीन्स में, द पोंड। अब द क्या है? द इसलिए लगाया गया है कि पोंड को खास बनाने के लिए, मीन्स उस पोंड में, ठीक है, उसी तालाब में कौन रहते थे? सुनहरे हंस।
तालाब में सुनहरे हंस रहते थे। क्लियर है? She was leading a very comfortable life. अब she was leading क्या है ये? ये पास्ट कंटिन्यूअस का टेंस है, सब्जेक्ट है, हेल्पिंग वर्ब है और फर्स्ट फॉर्म आईएनजी है। यहाँ से पता लग रहा है कि कौन सा सेंस आएगा, रहा था, रहे थे का सेंस आएगा। She was, वह, अब was leading a comfortable life है ना, जी रही थी, जी रही थी मीन्स नेतृत्व कर रही थी या फिर संचालन कर रही थी, तो हमने क्या लगाया, मीन्स जी रही थी एक बहुत कंफर्टेबल मीन्स आरामदायक जीवन, ठीक है, वह बहुत ही आरामदायक जीवन जी रही थी। एक राजा के महल में क्या था, तालाब था, वहाँ पर सुनहरे हंस रहते थे और वो बहुत ही आरामदायक जीवन जी रहे थे। Was leading a very comfortable life. She used to give golden feathers to the king every month. She used to, अब देखिए, अब यूज्ड टू लगा है यहाँ पर, मीन्स हम कब लगाते हैं, जब पास्ट में हमारी कोई आदत होती है, है ना। She use to give, दिया करती थी, करती थी सुनहरे पंख टू the king, राजा को, एवरी मंथ, प्रत्येक महीने, ठीक है, वह प्रत्येक महीने राजा को सुनहरे पंख दिया करती थी। She use to give. Clear है? One day a bird came from outside. एक दिन एक पक्षी आया, सेकेंड फॉर्म है, come came come, second form है तो पास्ट इंडेफिनिट है, उसी का स्ट्रक्चर लगेगा। One day a bird came from outside means बाहर से, ठीक है, बाहर से एक दिन एक पक्षी आया। सीइंग हिम, उसे देखकर, क्या है ये, जेरंड है। सीइंग हिम, उसे देखकर, swans started burning in his heart. जो हंस थे उन्होंने क्या किया, शुरू कर दिया। बर्निंग मीन्स जलना, ये भी क्या है, जेरंड है, क्रियावाचक, ठीक है। इन हिज हार्ट, अपने दिल में। उन्होंने क्या किया, जब एक नया पक्षी आया, एक दिन एक नया पक्षी आ गया बाहर से, तो उसको देखकर सारे हंस जो थे वो अपने दिल में जलने लग गए उसको देखकर। लुक, इन्वर्टेड कॉमर्स में तो वो कुछ बोल रहे हैं। Look this bird is just like gold. उन्होंने क्या बोला कि देखो यह पक्षी इज जस्ट लाइक मीन्स बिल्कुल, इज मीन्स है, लाइक मीन्स तरह, किसका है? गोल्ड मीन्स सोने का, ठीक है। देखो ये पक्षी बिल्कुल सोने की तरह है। उन्होंने क्या बोला कि ये पक्षी जो है वो बिल्कुल सोने की तरह है, just like gold. The king will give him, Raja, will के साथ फर्स्ट फॉर्म दिया गया है, क्या ये फ्यूचर इंडेफिनिट है? गागेगी का सेंस बैठेगा वाक्य के अंत में। राजा, गिव मीन्स देना होता है, देगा, क्या सेंस बैठेगा? देगा। हिम मीन्स उससे, मोर मीन्स ज्यादा, इंपॉर्टेंस महत्व, नाउ मीन्स अब, मीन्स अब राजा उसे ज्यादा महत्व देगा। जो पक्षी बाहर से आया वो किसका है? जस्ट लाइक गोल्ड, उसकी तरह दिखता है और राजा उसे ज्यादा महत्व देगा। कौन कह रहा है? स्वैन कह रही है। We will have to drive him away from here. We will, अभी उसकी बात चल रही है, है ना, कोमा लगा के, कि हमें will have to, will have to means जरूर होगा, मीन्स होगा। ड्राइव हिम अवे, अब ड्राइव अवे मीन्स भगाना, अब ड्राइव हिम अवे मीन्स उसे भगाना, उसे भगाना होगा यहाँ, फ्रॉम हेयर मीन्स यहां से। We will have to, will have to means कोई भी काम को करना ही होगा, करना पड़ेगा। We will have to drive him away from here, हमें उसे यहां से भगाना ही पड़ेगा, ठीक है। जब हैव के, हैव के साथ जब टू आ जाता है तो मीन्स किसी भी काम को जरूर करना पड़ेगा, तो मीन्स हमें उसे यहां से भगाना ही पड़ेगा। अदरवाइज नहीं तो we will have no importance, तो हमारी नहीं होगी, क्या नहीं होगी? महत्ता, ठीक है, हमारी जो महत्वता है वो नहीं होगी, हमारी विल हैव नो इंपॉर्टेंस, हमारी कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं रहेगी, ठीक है, क्योंकि इसको यहां से भगाना ही पड़ेगा। The swans talked among themselves, जो हंस थे, ठीक है, बात की, अमंग मीन्स अपने बीच में, देमसेल्स मीन्स आपस में, आपस के बीच में उन्होंने ये बात की, ये जो बोला है उन्होंने इन्वर्टेड कॉमर्स में जितनी भी बात थी वो किसने बोली? हंसों ने आपस में बात की, अमंग देमसेल्व्स मतलब खुद से।
सडनली, अचानक से, the king's soldiers saw that, king's राजा के, अपोस्ट्रोफे एस का मीनिंग क्या होता है? का, के, की, मींस इसके बारे में आगे भी जानकारी है अभी। मींस जो राजा के, क्या के, सोल्जर्स मींस क्या है? सिपाही। राजा के जो सिपाही हैं उन्होंने देखा, सेकेंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट है, उन्होंने देखा कि द स्वैन्स, जो हंस हैं, हैड अटैक्ड, हैड के साथ थर्ड फॉर्म दी गई है, कौन सा है ये? पास्ट परफेक्ट। चुका था, चुके थे, चुकी थी, आ था, ई थी, ए थे का सेंस आता है, तो मीन्स अटैक मीन्स हमला करना, हमला कर चुके थे या फिर हमला किया था, ठीक है, दोनों सेंस ठीक है। क्या देखा राजा के सोल्जर्स ने? देखा कि हंस जो है उन्होंने हमला किया था, द आउटसाइड बर्ड, जो बाहर का जो पक्षी था उसके ऊपर क्या किया था? हमला किया था, राजा के सोल्जर्स ने देखा, ठीक है। The king came running out of the palace, राजा आया भागता हुआ, ठीक है, बाहर, किसके बाहर? आउट ऑफ द पैलेस, महल से, ठीक है, महल के बाहर वो भागता हुआ आया। रनिंग क्या है? जेरंड, ठीक है। He also saw this scene of the, he also, उसने भी देखा, किसने? राजा ने। ही किसके लिए लगाया गया है? राजा के लिए। उसने भी देखा दिस, यह है, सीन नजारा, ऑफ द मीन्स का, आगे देखते हैं किसका नजारा, फाइट, ठीक है, लड़ाई का नजारा उसने भी देखा। तो उसने क्या बोला? अब देखिए इन्वर्टेड कॉमर्स में है ये वाली बातें, ये जो बात उसने बोली, जो बात बोलते हैं वो इन्वर्टेड कॉमर्स में रखते हैं, ठीक है। उसने क्या बोला? कैच दीज स्वैन्स मीन्स पकड़ो, दीज मीन्स ये, हंस को, ठीक है, हंसों को पकड़ो और लॉक देम, बंद कर दो उनको, ठीक है, इनको बंद कर दो, lock them in a cage, किसमें? पिंजरे में। क्लियर है? पकड़ो इन हंसों को और इन्हें बंद कर दो पिंजरे में। They are jealous of that new bird. They are means जो ज्यादा हंस से ज्यादा हैं तो मीन्स दे आर, ये क्या है? जेलस हैं मीन्स ईर्ष्या, ठीक है। क्या करती हैं ये? ईर्ष्या है, किससे? ऑफ दैट मीन्स उस नई, उस नए पक्षी से ये क्या कर रही हैं? ईर्ष्या, दे आर जेलस, ठीक है।
Ordered the king in a fit of rage. Ordered means उसने आदेश दिया, राजा ने, इन मीन्स में, किसमें, a fit of rage means गुस्से में, क्रोध में, ठीक है, क्रोध में राजा ने क्या किया, आदेश दिया कि पकड़ो इन हंसों को और बंद कर दो इनको पिंजरे में। They are jealous, ये क्या है, ईर्ष्यालु हैं। मीन्स क्या है ये, ईर्ष्यालु हैं, किससे, उस नई बर्ड से, जो नया पक्षी आया उससे वो जलती हैं। Order the king in a fit of rage, आदेश दिया राजा ने, किसमें, गुस्से में, क्रोध में। The swan immediately, जो सारे हंस थे तुरंत से, इमीडिएटली फ्लू अवे मीन्स उड़ गई, उड़ गई और लेफ्ट छोड़ दिया, उड़ गई और छोड़ दिया। क्या छोड़ दिया उसने, ऑब्वियसली जहाँ वो रहती थी उस जगह को छोड़ दिया, महल छोड़ दिया। अब देखिए because of envy, because of means के कारण, एनवे क्या होता है, ईर्ष्या, ईर्ष्या के कारण, because of envy, ईर्ष्या के कारण the swans lost all their comforts, जो हंस थे उन्होंने खो दिए सारे अपने आराम, ठीक है, सुख सुविधाएँ, सुख सुविधाओं को उन्होंने क्या किया, खो दिया, ठीक है। Because of envy, ईर्ष्या के कारण हंसों ने अपने सारी सुख, सुख सुविधाएँ को खो दिया। लॉस्ट सेकेंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट है। तो ये थी स्टोरी हंसों की, जो कि बहुत ही सेल्फिश निकली, जिन्होंने देखा कि एक नई बर्ड आ गई है, अब तो हमारे ऊपर कोई ध्यान ही नहीं देगा, तो उसने जेलस के चक्कर में अपना ही जो सुख सुविधाएँ थी, जो, जो भी कंफर्ट थे, उसको खो दिया। मीन्स हमें विश्वास रखना चाहिए उस परमात्मा पे कि जो भी हमें मिलेगा सब अच्छा ही होगा, हमें किसी से भी ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। Moral of the story. I hope ये स्टोरी आपको अच्छी लगी और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा गाइस। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। God bless you.